हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का RC masala kitchen में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे सूजी चुकंदर से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। ये टेस्टी होने के साथ साथ बहुत हेल्दी भी है। आप इसको बच्चों को टिफ़िन में दीजिए, उनको बहुत पसंद आएँगे, सभी को ये बहुत पसंद आएँगे। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, कैसा लगा कमेंट्स में बताइएगा। तो आइए बनाते हैं। तो हमने एक चुकंदर इस तरह से बारीक काट लिया है इसको हम पीस में। अब इसको हम बॉयल करेंगे तो हमने पानी रख दिया है, पानी में उबाल आ चुका है। अब इसमें हम चुकंदर को डाल देंगे और गैस की फ्लेम को धीमा कर देंगे और इसको ढक करके 10 मिनट तक पकने देंगे। तो 10 मिनट हो चुका है, आइए देखते हैं। तो देखिए ये पानी भी बहुत कम हो गया है। अब इसको हम चुकंदर के एक पीस को लेंगे और इसको देखिए हाथ से प्रेस करेंगे इस तरह से, बहुत आसानी से ये टूट गया है। तो ये हमारा पक चुका है। अब इसको हम उतार लेंगे और एक जार लेंगे, मिक्सर जार में इसको डाल करके पानी को नहीं फेंकना है, पानी भी इसमें हम डाल देंगे। एक स्मूथ सा पेस्ट इसका तैयार कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने एक स्मूथ पेस्ट इसका तैयार कर लिया है। अब एक मिक्सिंग बाउल में हम इसको निकाल लेंगे। तो हमने मिक्सिंग बाउल में इसे निकाल लिया है। अब इसी जार में हम एक कटोरी सूजी लेंगे। एक कटोरी सूजी के लिए आधा कटोरी हम फ्रेश दही लेंगे। दही ताज़ी होनी चाहिए। अब इसमें हम आधा कटोरी पानी ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमने स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लिया है। अब इसको चुकंदर वाले पेस्ट में डाल देंगे हम। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और पेस्ट को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, जैसे हमारा चुकंदर और सूजी बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो इसी तरह का हमें बेटर बनाना है, जैसे डोसे का बेटर होता है उस तरह से बनाना है, उतना ही पतला। अब देखिए हम स्टफिंग तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने पनीर लिया है, इसको ग्रेट करेंगे। तो पनीर देखिए ग्रेट हो चुका है। अब इसमें एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ हम प्याज ऐड करेंगे, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती ऐड करेंगे, दो बारीक कटा हुआ हरी मिर्च ऐड करेंगे, आधा चम्मच हम इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड करेंगे, वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्ची को स्किप कर दीजिएगा। अब एक तावे को गरम करेंगे, उसको ऑयल से ग्रीस करेंगे और दो बड़े चम्मच हम इस पर तैयार किया हुआ बेटर को डालेंगे और इसको हम फैलाएंगे। इसे बहुत पतला नहीं फैलाना है हमें, थोड़ा सा इसको हमें मोटा रखना है। तो देखिए इस तरह से हम फैला दिए हैं इसे।
जब ये हमारा एक तरफ से सिका जाए तो हम इसको पलट के दूसरी तरफ से भी हल्का सा सेक लेंगे। फिर इसको हम पलट लेंगे और तैयार किया हुआ पनीर को हम इसके ऊपर रखेंगे। हमें एक साइड में रखना है। तो इस तरह से देखिए हम एक साइड में रख देंगे। फिर इसको हम बीच से इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और हल्का सा इसको प्रेस कर देंगे और फिर दोनों तरफ से उलट पुलट करके हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। तो ये हमारा तैयार हो चुका है नाश्ता। तो इसको हम तवे पर से उतार लेंगे। इसी तरह से सारे नाश्ते को हम तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमने सभी नाश्ते को तैयार कर लिया है। तो दोस्तों ये हमारा सूजी और चुकंदर से बहुत ही टेस्टी नाश्ता बन करके तैयार है और बहुत ही हेल्दी है। तो देखिए आइए आपको हम दिखाते हैं इसे। तो देखिए ये कितना अच्छा बना हुआ है और कितना स्वादिष्ट दिख रहा है। तो दोस्तों ये जितना स्वादिष्ट दिख रहा है खाने में कहीं उससे ज़्यादा स्वादिष्ट और हेल्दी है। आइए इसे हम आपको तोड़ करके दिखाते हैं। तो देखिए ये कितना अच्छा बना हुआ है। तो दोस्तों ये हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो like करिए, share करिए, कमेंट्स करिए और हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। मिलते हैं अगली वीडियो।